आप सबी को नमस्कार आईरुकंगे चैनल के माध्यम से आज जो हम पढ़ेंगे वो मुख्य तोर पर हम आज दंत गत रोग पढ़ेंगे दंत गत रोग वदंत मूल गत रोग दोनों अलग अलग हैं तो आज हम विशेश तोर पर जो बात करेंगे वो दंत गत रोगों की बात करेंगे जो कि शालक के तंतर के अंतरगत काफी विशेश एक टॉपिक है अपना इस से हमारा लोंग कोशन आ सकता है तो हमीनी के बारे में विशेश तोर पर बात करेंगे तो दंत रोगों को हम स्टार्ट करें वो मुख्य तोर पर दो परकार से divided किये गए हैं एक उत्पत्ति के अधार पर और एक उनके स्वरूप यानि कि उनका structure और उनका जो कार्य उनका function है उसके basis पर तो जो उत्पत्ति के अधार पर हैं वो दो परकार के होते हैं जिसमें किये को आपका शक्रजात और दूसरा दूज होता है सक्रज्जात का मतलब होता है जो क्या एवल एक ही बार उत्पन होते हैं तो वो आठ होते हैं संख्या में और दूज्ज का मतलब होता है कि जो हमारे पूरे लाइफ में दो बार होते हैं उत्पन उनको दूज्ज बोला जाता है तो उनकी संख्या 24 होती है इसलिए जो total दंतों की संक्या बताई गई है 24 plus 8 is equal to 32 तो 32 हमारे कुल दंत होते हैं अब हम बात करते हैं मुक्के तोर पर स्वरूप और कार्रे के दार पर तो उसमें आपका राजदंत, बस्त, दंस्ट्रा और हन्वे इस तरीके से 4 यहां पर हमारे आते हैं जो दंतों के विशेश यहां पर परकार बताए गए हैं जो राजदंत और यहां पर बस्त हैं उनको इंसीजर से हम ले सकते हैं राजदंत जो है वो central इंसीजर होते हैं और बस्त जो होता है उनको lateral इंसीजर से लिया जा सकता है consider कर सकते हैं दंस्ट्रा उनको कैनिन बोल सकते हैं और हनवे को मोलर्स और प्री मोलर्स के साथ में कोर्लेट कर सकते हैं। उसके अलावा हम इनके भेद अगर देखें तो भेद का मतलब है रोग के भेद, दंत रोग जो बताए गए हैं, वो किस अचारी ने कितने बताए हैं। सबसे पहले अचारी शुषूरूत जिनको विशेश तोर पर डिसकस करेंगे आठ बताए हैं, उसके अलावा अचारी वागभट जी ने दस बताए हैं, योगर अतनाकर जी ने आठ बताए हैं और शारंगधर जी ने दस बताए हैं। तो इस तरीके से ये एक सिक्वेंस है जो के हमारे विविन विविन अचारियों ने बताया है आठ दस आठ दस सुशुरूत ने जो विशेश तोर पर आठ बताये हैं अचारिय शुशुरूत जी ने उनके बारे में हम विशेश तोर पर डिल करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की जो हमारी वीसेश टॉपिक की चर्चा है उसके बारे में हम बात करेंगे सारे के सारे जो भी मेरा ये पुरा का पुरा वीडियो रहेगा नोट स्पॉम में ही रहने वाला है तो आप अराम से इस वीडियो को देखते चलिए और जैसे ही आपको कुछ भी यूसफूल लगे हमारी वीडियो में तो मारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा जिससे की आपको भी हल्प मिले और हमें भी थोड़ी बहुत हमारे चैनल को ग्रो करने में हल्प मिले तो अब स्टाट करते हैं दंत रोग दंत रोग मुखे तोर पर अचारे शुशूरूत ने आठ बताए हैं उनके कौन-कौन से वो आठ है तो देखेगा उनके लिए क्या लिखा हुआ है इस तरीके से करके आपके दिये हुए सुशूरूत निदान सोला में ये श्लो का पुरा दिया हुआ है उसमें आठ परकार के दंत रोग कैसे कैसे हैं तो सबसे पहला नाम आता है दालन, फिर क्रिमी दंत, फिर दंत हर्ष, भंजनक, दंत शरकरा, कपालिका, श्यावदंत, एंड हनुमोक्ष इस तरीके से ये आठ नाम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अगर आप इनको श्लोका से याद करेंगे, वैसे तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती श्लोका राम से याद हो जाता है बट अगर आपको नहीं हो पा रहा है तो इसकी ट्रीक आपके सामने स्क्रीन पर आपको दीख रही होगी दाल वे शक्कर के कप में श्याव क्रीमी है हर्श भाई ठीक है, बनलब हर्श भाई को आप बता रहे हैं कि दाल और जो शक्कर के कप हैं उसमें काले रंग के यानि कि श्याव कलर के क्रीमी है हर्श भाई तो दाल से दालन आपको लेना है दाल से हम दालन को लेंगे फिर शक्कर से हम किसको कंसिडर करेंगे दंत शरकरा को लेंगे फिर केक कप में तो कप से हमें क्या लेना है कपाली का लेना है उसके बाद कप में शाव क्रीमी तो शाव से आपको शाव दंत को कंसिडर करना है आठ नाम आपको इस क्रिक के माध्यम से भी याद हो सकते हैं अब आए विशेश तौर पर इनकी बात करेंगे अजये लिखोर इसे बोलते हैं तो दाद क क्या होता है बहुत सारे बहुत सारे नाटो को एक साथ में क्या होता है कि वह सीरा बाड गौती है ट्रोगी में तिवर वेदना कोचपन करती है और ये जो व्यादी है ये आपकी असाध्य व्यादी है तो ये बात हुई दालन की आगे बात करेंगे भंजनक के बारे में तो देखे भंजनयक में क्या बोला गया है कि कफ और वात तो मुख्य दोश इसमें आते हैं इसके बाद बोला है कि वक्त्रम वक्रम भवेत अथार्थ इसमें जो मुख है वो कैसा हो जाता है टेडा हो जाता है दंत भंगश्य इसके कारण जो मुख है वो टेडा हुआ है और तूट जाना हमेशन जाना तो है के scoop के कारन यहां पर तिव्र डालन थे क्या था कि दांत तो थे वहाँ पर बड़ पर उसमें cracking आ रही थी टांत है कि यह क्या होता है दुबारा से बनता नहीं है इसलिए इसको भी असाद्य बता दिया गया है तो ये बात हुई है भंजनक और दालन के बारे में आगे अब हम बात करेंगे तो शाव दंत के बारे में हम बात करेंगे शाव दंत में पित और रक्त मुख्य तोर पर देखने के लिए मिलता है तो क्या होता है इसमें कि जब पीत और रक्त का प्रिकॉप होता है तो दंत में क्या हो जाता है दंत में ऐसा लगता है कि जलाद यह दांत को इसमें दंत उत्पन हो जाता है जिसकी वज़े से जो दंत है वो कैसा हो जाता है श्याव या नील वर्ण का हो जाता है ये भी आपका असाध्य है डिसकलरेशन जो आपका दंत का हुआ वो भी आपका कैसा हो जाता है असाध्य हो जाता है उसके बाद देखिएगा दंत शरकरा की बात करेंगे दंत शरकरा में शरक्रा होती है उसके समान हमारे क्या होता है दात पर रुक जाता है जिससे कि हमारे जो दंत है वो गुन हरी वी गया है उसके लिए बोला गया है कि दंत के जो गुन है वो कैसे हो जाते हैं नश्ट हो जाते हैं इसमें जो चिकिस्सा करनी है उद्रन या आपने जैसे कि यह मा हो गई है यानि कि दंत शरक्रा यहां पर हो गया तो आगे बढ़ेंगे आगे देखेंगे दंत हर्ष के को आपने सुना होगा उसी तरीके की क्येस कैस है यह भी कि दंत में शीत वा उश्न का जो इस्पर्ष करना है क्योंकि आपको पता है वाद दोश है तो इस नहीं कि आपको यहां पर यूज करना पड़ेगा ठीक है अब बात करते हैं कपालिका के बारे में तो कपालिका में कफ और वात हमारा दोश रहता है इसमें जो बताया गए है दलियंती दंत वलकानी यदा शरक्रा सहा अथार्थ इसमें बोला है कि जो आपकी दंत शरक्रा है उसकी वज़े से क्या होता है वहा कहते हैं कपाली का इसका क्या होता है इसमें भी तो जो आपकी दंत महाँ पर जमा हो चुकी है दंत वलकल के ओपर यह कवच जम हो जाता है दंत शरकरा के ओपर तो उसका उद्रन करना है आपको उसको एक्स्टेक्ट आउट करवाना है या फिर वही सेम प्रतिशारन करवाना ह जैसे हमने दंत सरक्रा में पढ़ा था लाक्षाचुन और मदू के दुआरा ठीक है सेम वही ची किस्सा इसकी भी फोलो होती है उसके बाद देखिएगा हम बात करेंगे क्रीमी दंत के बारे में तो क्रीमी दंत में मुख्य दोश वात है इसमें क्या बोला है लक्षन क्रिशन चिद्री चलसरावी संसरंभो महरुजा अथार्श जो दंत है उसमें क्या होता है क्रिशन चिद्र युक्त हो जाता है क्रिशन उसमें काले काले चिद्री दिखते हैं आपको नोर्मल आपने देखा भी होगा और उसमें क्या होता है चल गुना जाता है ठीक है मूमेंट करन होता है तो वाप पर भहेंगर तरीकी सापको समझ में कर देना ऐसको असको निकाल देना है और उसके बाद में उसके Abu chem without नहीं नहीं हो 5 ऑफ महपर से ड्र दांत चल पिर उसके प्रेश्याद आपको रख्त मौक्षन करवा देना है या फिर आप उसको अवपेडिनस्थे, गंडूश और भोजन दे सकते हैं, कौन से इस नहीक यह सबी आपको इस नहीक देना है क्योंकि इसका जो निदान है वो कौन सा है, वात निदान है तो इसलिए आपको नहीक का यूज करना है इसकी चीकिस्सा में लास्ट देखते हैं अपना अपने हरुमॉकृ तो हरुमॉक्श में भी कफृ वाथ है तो आपने इसमें देखेगा क्या बोला है तो बोला है कि जो वाद पर कोपक हर विहार व्यक्ति कोई करता है विहार में मुखे दोर पर ज्यादा हसना, ज्यादा बोलना, तेजी से बोलना, जोर-जोर से चिलाना यह सब चीज़े अगर कोई करता है तो उस टेम्पे क्या हो जाता है कि हनुसंधी अपने आप में मुक्त हो जाती है ठीक है जो आपका जोइंट है हनुसंधी वाला हो कैसा हो जाता है अपने आप से फ्री हो जाता है उसको कहते हैं हनुसंधी या फिर हनुमॉक्ष ठीक है जै सारी problem होती है। ईसमें आपको करांकिए जोन को locate करना इसकी जंगा पर अगर मुख खुला है, तो चीबुख को ऊपर की नोर्मली तो बहुत सारी चीजे होती है कि दंत दावन करना चाहिए हमें दंत का शोधन करना चाहिए है यह सब चीजे हम देखती है दंत आपको पता ही है कि दंत दावन के लिए आपको दातुन का यूज़ करना चाहिए तो यह सब चीजे हमने पहले उल्रेडी पढ़ी है कि दाट उनकी लंबाई बारांगुल होती है, तो यह विशेश चीजे नहीं है, जो विशेश चीजेश है, वो मैंने आपर मेंचन करी है, कुछ चीजे चीजेश है, आपको जो मैं बता रहा हूँ, वो आपको exactly पहले से ही पता रहती है, तो यह था हमारा पूरा का पूरा हैं और हमने उनके बारे में सभी के बारे में देख लिया आई होप आपको इस वीडियो समझ में भी आई होगी और आपको इस वीडियो को आपको यह वीडियो पसंद भी आई होगी तो अगर आपको यह वीडियो काफी अच्छी लगी या फिर पसंद आई है तो इसको प्ली झाल झाल